तो स्वागत है shomus biology के और एक वीडियो में, और इस वीडियो में हम बात करेंगे harmful effect of tea. जी हाँ दोस्तों, चाय एक ऐसी चीज़ है जो भारत की हर किसी इंसान को बहुत इंट्रीग करता है। लोग चाहते हैं कि चाय पिए, चाय के ऊपर लोग जीते हैं मरते हैं हिंदुस्तान में पर्टिकुलरली, ऑल ओवर वर्ल्ड में तो है ही। ये one of the most popular drink माना जाता है और चाय खाने की मतलब चाय पीने की ये जो एडिक्शन है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग एडिक्शन होता है दोस्तों। तो ये चाय पीना क्या शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है? तो what are the harmful effects of drinking tea? चाय पीने का हार्मफुल इफेक्ट क्या होता है? कोई भी चीज़ अगर जितना भी अच्छा हो वो ज़्यादा में सही नहीं है। पैसा सबसे टॉक्सिक बन जाता है जब ज़्यादा मात्रा में आ गया तो। तो चाय तो क्या चीज़ है। अब देखो चाय के side effects क्या आएगा। देखो चाय की साइड इफेक्ट, कॉफ़ी की साइड इफेक्ट, ग्रीन टी हो गया, ये सारे के सारे ये जो बेवरेज होता है इसमें एक चीज़ कॉमन है, इसके अंदर होता है कैफीन। ये चाय हो गया, ये ये ग्रीन टी हो गया, ये क्या कॉफ़ी हो गया। तो कॉफ़ी को हम डिकैफिनेटेड कर सकते हैं, डिकैफ डिकैफिनेटेड कॉफ़ी भी बना सकते हैं, मगर उसमें बहुत बहुत खर्चा भी बढ़ जाता है, बहुत एक्सपेंसिव हो जाता है। मगर नॉर्मली ये सारे के सारे ये चीज़ों में, ड्रिंक्स में क्या होता है, कैफीन। कैफीन ज़्यादा मात्रा में शरीर में आ गया तो बहुत से दिक्कतें होते हैं। और पहले जो दिक्कत हम डिस्कस करेंगे वो होता है हेडेक और उसके साथ स्लीप डिसरप्शन। हेडेक और स्लीप डिसरप्शन मतलब इंसोम्निया। जी हाँ, आपको नींद ना आने की बीमारी लग सकती है अगर रेगुलरली आप बहुत ज़्यादा मात्रा में चाय या कॉफ़ी पी रहे हो तो। और ये ग्रीन टी में भी होता है, हालांकि ग्रीन टी में, में कैफीन की मात्रा बहुत कम होता है कंपेयर टू नॉर्मल चाय और नॉर्मल कॉफ़ी के कंपेयर कंपैरिजन में। मगर फिर भी यहाँ पर आपको हेडेक होगा, सरदर्द हो सकता है, माइग्रेन है वो ट्रिगर हो सकता है, और स्लीप डिसरप्शन, नींद ना आने की बीमारी तो चलता रहेगा ज़्यादा मात्रा में चाय अगर आप पी ले तो। इसलिए बहुत सारे लोग चाय को या कॉफ़ी को नींद से जगे रहने की भी एक मेडिसिन के तौर पे यूज़ करते हैं, वो अलग बात है। दूसरी साइड इफेक्ट और harmful effect of tea, low nutrient absorption. Body के अंदर न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन घटा देता है चाय, क्योंकि चाय के अंदर होता है टैनिन, जो एक सेकेंडरी मेटाबोलाइट होता है जो प्लांट्स प्रोड्यूस करता है, मतलब पेड़ पौधे में सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स तैयार होता है। ऐसा एक सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होता है टैनिन, और टैनिन क्या करता है, बॉडी के अंदर आयरन एब्जॉर्प्शन को कम कर देता है, न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन को कम कर देता है। तो आप खाएंगे सब कुछ मगर आपके शरीर वो ले नहीं पाएगा, एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, ज़्यादा चाय पीने के कारण ये हो सकता है। तीसरी चीज़ होता है रेस्टलेसनेस। एक ही बात हो गया ना, अगर ज़्यादा मात्रा में चाय हो गया उसका मतलब क्या हो गया, ज़्यादा मात्रा में आपके शरीर में कैफीन आ रहा है, और कैफीन ज़्यादा आएगा तो ज़्यादा एनर्जेटिक रहेंगे, नर्व्स जो है एक्टिव रहेगा। आप नर्व का जो कामिंग इफेक्ट आपको चाहिए सोने के लिए, रेस्ट लेने के लिए, आपको नहीं मिलेगा, रेस्टलेसनेस बढ़ जाएगा आपके अंदर, ठीक है, अनईजीनेस बढ़ जाएगा, आपको गर्मी ज़्यादा फील होगी, महसूस होगी, राइट, ये सारे चीज़ें होंगी।
उसके साथ आता है एसिडिटी, हार्ट बर्न और डाइजेशन इशू। ज़्यादा मात्रा में चाय पी लिए, मिल्क टी अगर पी लिया आप, तो वहाँ पे क्या होता है, मिल्क और चाय दोनों एक साथ आएगा, तो मिल्क के कारण इंडाइजेशन और चाय के कारण भी यहाँ पर एसिडिटी हो सकता है। अब एसिड रिफ्लक्स हो सकता है, ज़्यादा चाय पी लिए तो एसिड रिफ्लक्स होगा और एसिडिटी के कारण आपकी गले की ये जगह ऐसे जलन होने, फीलिंग होने लगेगा। तो ये सारी चीज़ भी प्रोलॉन्ग ज़्यादा मात्रा में चाय पीने से हो सकता है। इसलिए कहा जाता है कि अगर आप खाना खा रहे हो तो चाय को भी, लोग चाय को कब पीते हैं, चाय को ब्लैंक किसी भी टाइम पी लेते हैं, राइट। खाना खाए बिना खाए हर वक्त पी लेते हैं, तो वहाँ पे आप ध्यान रखिए कि ज़्यादा मात्रा में चाय ना पिया जाए। और आता है चाय के कारण कॉन्स्टिपेशन। अब चाय में और एक चीज़ होता है जिसको हम बोलते हैं थियोफाइलिन। थियोफाइलिन एक ऐसा कंपोनेंट, केमिकल फैक्टर होते हैं जो बॉडी के अंदर जो है जो डिहाइड्रेट करता है बॉडी को। डिहाइड्रेट करता है मतलब बॉडी के अंदर से पानी को बाहर निकल देता है। तो एज अ रिजल्ट क्या हो जाता है कि जो स्टूल बनता है बहुत ही हार्ड स्टूल बनता है, और हार्ड स्टूल जब बनता है तो उसके कारण कॉन्स्टिपेशन हो जाता है। अब कॉन्स्टिपेशन अगर कंटिन्यू किसी का चलता रहे तो कॉन्स्टिपेशन के कारण बहुत सारे सेकेंडरी सिम्टम्स आएंगे, जैसे कि इंडाइजेशन होना, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन ज़्यादा होने के बाद आपको कुछ और गैस्ट्रोइंटेस्टिनल बीमारियां लग सकता है, जैसे कि आपको आई बी एस डी हो सकता है, I B S C, irritable bowel syndrome, constipation type हो सकता है। कॉन्स्टिपेशन ज़्यादा होने के कारण आपकी बाकी के सोशल लाइफ में इम्पैक्ट आ सकता है, उसके साथ साथ बाकी के बीमारी लगे हिमोरॉइड्स, पाइल्स वगैरह ये सब हो सकता है। तो ये सारी चीज़ आप ध्यान में रखें, क्योंकि ये सारे important problems, side effects of drinking tea. और क्या होता है, कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम। ज़्यादा मात्रा में आप चाय पी लेते हो, अगेन कैफीन ज़्यादा होता है, तो ये क्या करता है आपकी हार्ट को भी ज़्यादा एक्टिव, मतलब बॉडी को एक्टिव रखता है। तो हर वक्त जो कामिंग इफेक्ट होना चाहिए बॉडी में नहीं होता है, तो हार्ट ज़्यादा पंप करता है ब्लड को, क्योंकि ब्लड सप्लाई बढ़ाने की कोशिश करता है बॉडी के हर एक हिस्से में, तो उसके कारण हार्ट ज़्यादा काम करता है। आप ज़्यादा चाय पी रहे हो मतलब आप शरीर के हर एक ऑर्गन को कह रहे हो कि चलो लग रहे हो और काम पे लगे रहो, बने रहो, आप उनको रेस्ट नहीं होने दे रहे हो, आप शरीर को रेस्ट नहीं होने दे रहे हो। आप क्या कॉफ़ी ज़्यादा पी रहे हो, शरीर को रेस्ट नहीं होने दे रहे हो, तो इसके कारण शरीर जो है हाइपर एक्टिव रहने की कोशिश कर रहा है, तो सारे ऑर्गन ज़्यादा ओवर टाइम कर रहा है, तो इसके कारण आपके हार्ट में भी प्रॉब्लम आ सकता है। तो ये सारे चीज़ हो गया आपकी side effect of drinking tea. तो अगर आप चाय बहुत ज़्यादा पीते हो तो उसको रोक लगा दो, कम कर दो, दिन में एक बार या दो बार मैक्सिमम, बस उससे ज़्यादा मात्रा में चाय बिल्कुल नहीं पीना है। अच्छे ड्रिंक की अच्छी बात है, मगर सोच समझ कर आप लिया करो। So that's all about harmful effects of tea. तो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.